हेलो फ्रेंज, वेलकम तो एट्वेंटीफोर नॉलेज ए ओफिशल यूटूब चैनल, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे UIDAI, अधार काड की एक ओनलाइन सर्विस के बारे में, जोकी फ्रेंज, हर एक नागरी को करना जरूरी है, सभी को करना जरूरी है, अगर आप गिवन डेट तक इसे नहीं करते हैं, तो उसके बार आपके लिए, जो आप अगर इस सर्विस का यूज करेंगे, तो आपको कुछ रकम भी पे करनी होगी, तो अगर आप इसको free of course यूज करना चाहते हैं, तो आपको फ्रेंज से यहाँ पर आपको आपका अधार काड अपडेट करना जरूरी है, कैसे अपडेट करना है, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं, और क्या-क्या आप अपडेट कर सकते हैं, उसकी जानकारी भी मैं आपको प्रोवाइट करूँगा, तो यहाँ पर आप UID की वेबसाइट पर या फ्रेंज वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जॉबरासा.com का, वहाँ पर जाकर आप डेटेल्स को चेक कर सकते हैं, जिसमें अधार का डाउनल मिल जाता है, तो आप कोई भी ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं, इसके बार आप आएंगे इस पोर्टल पर जो की है, वेलकम टू माय अधार, या फ्रेंज आप डायेटली माय अधार की ओफिशल वेबसाइट पर भी आ सकते हैं, यहाँ पर आप लेंग्वेज चूज कर सकते इसमें क्या कहा गया है आपसे ही, तो आपसे ही कहा गया है कि क्लिक हेर टू अप्लोड यूर पूफ अफ आइडेंटिटी और पूफ अध्रस डॉकुमेंट, यह सर्विस जो है, वह फ्री ओफ कोस्त है, 14 मार्स दोहजार चौबिस तक, इसके अलाबा फेंज से आप यहां स कोई समस्या है, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, या हमारी मेल आइडी, 824-knowledge-gmail.com पर आप हमें अपने क्योरी को सेंड कर सकते हैं, तो सबसे पहले आएंगे देखिए, इस सेक्शन पर आने के बाद आपको यहां पर देखिए, एक आप्शन मिलता है, लोगिन का, आप इ नीचे है, आपका देखिए, एंटर capture code, तो यहां पर फ्रेंट से जो यह capture code दिया गया है, यह capture code आपको यहां पर fill करना है, इसके बाद send OTP वाले इस option पर आपको क्लिक करना है, और जब आप इस पर क्लिक करेंगे, एक OTP आपके पास आएगा, वो OTP आपको यहां पर enter करना होगा, और उसके बाद जो आपका यह option है, आपके login का, यह आपका फ्रेंट से activate हो जाएगा, और उसके बाद फ्रेंट से आप यहां पर click करके login कर सकते हैं, तो यहां पर फ्रेंट से देखिए, जब आपके पस OTP आ जाता है, तो आप यहां पर जाएंगे इस option पर, और यहा आपका ही dashboard है, जिसमें आपको आप अपने अधारकार से related, कोई भी option का use करके उस जानकारी को सही या change कर सकते हैं, अब यहां पर क्योंके हम बात करने वाले हैं, अपडेट के बारे में, तो यहां पर एक option है, डॉकुमेंट अपडेट का, आप इस option पर click कर देंगे, यहां पर click करने के बाद, आपको देखे, यहां पर कुछ जानकारी आपसे कही गई है, पहरे आपसे कहा गया है, कि आपको यह advice किया जाता है, कि आपके अधारकार को और मजबूत करने के लिए अपने documents को अपडेट करें, अधारकार database के लिए, जिसके लिए आपको proof of identity और proof of address proof आपको यहां पर देना होगा, इसके लिए फैंसे आप enrollment center भी जा सकते हैं, या फिर directly आप भी यहां से इसे कर सकते हैं, जो service है, free of course 14 मार्ट 2024 तक आपकी रहेगी, इसके बाद आप next step पर click कर देंगे, next step पर आने के बाद, फैंसे यहां पर देखे, आपको how it works का option मिलता है, click here का आप यहां पर click कर सकते हैं, अब देखिए आप update करेंगे अपने अधार कार्ड को online, या फ्रेंसे आप यहां पर जो head of family है, आपके उसके basis पर अपना address update करेंगे, तो अगर आप head of family के basis पर update करना चाहते हैं, अपने अधार को, तो आप इस option पर click कर सकते हैं, और यहां पर आप जानकारी चेक कर सकते हैं कि आप कैसे इसे अपडेट यहाँ पर कर पाएंगे तो इसके बाद फ्रेंट से हम यहाँ पर देखी सिंपली यहाँ पर जो है अपना एड्रस जो अप्लोड है डॉकॉमेंट अप्लोड है वो करेंगे तो जब आपको यहाँ पर यह आपका जेंडर, आपका डेट marijuana, आपका एड्रस अगर यह जानकारी बिल्कुल सही है तो आप यहाँ पर आईवेरिफाई पर क्लिक करेंगे आईवेरिफाइव करने के बाद आप यहाँ आप अप सकते हैं, यहाँ आप चीजी का हैक डियाफन ऊप्सक्रार स्कुलीर स्कूटार पास प्सक्राइब किसान पांस फोटेगराफथैं यहाँ पासम॥म्5 कार्ए क किसन फोटग्राफफन कसंद oo pazand ओपको यहाँ के पास available है जैसे माली जे pen card है तो आप यहाँ पर pen card select कर सकते हैं जिसे pen card आप select करेंगे तो यहाँ पर देखिए pen card पर आपका नाम और photograph आपका यहाँ पर होना जरूरी है तो यहाँ पर आप इसे okay करेंगे और उसके बार friends से यहाँ पर देखिए आपको आपका जो document है वो आपको यहाँ पर upload करना होगा तो इसके लिए friends आप view detail या upload document पर click करेंगे और यहाँ पर continue to upload पर आपको click करना है और आपकी file को select करके यहाँ पर upload कर देना है ऐसे ही friends आपका देखिए next option आता है please upload proof of address का तो यहाँ पर आप जाईए और यहाँ पर देखिए आपको और options मिलते हैं अब आपके address proof के लिए तो यहाँ पर देखिए electricity bill बिजली का bill आप दे सकते हैं और यह friends तीन महें जारा पुराना नहीं होना चाहिए gas connection bill दे सकते हैं यह भी आपका तीन महें जारा पुराना नहीं होना चाहिए बामाशा ID, Domitial Certificate जन अधार, reference आपका जो job card है, labor card है वो आप दे सकते हैं किसान photograph, passport दे सकते हैं Indian passport दे सकते हैं राशन card दे सकते हैं, इसके लावा voter ID आप दे सकते हैं, water bill दे सकते हैं, तो आपको देखें यहाँ पर और options मिल जाते हैं आपके according इन में से फ्रेंज से जो भी option आप यहाँ पर use करना चाहें बतलब कोई भी option जो भी आपका address पूप आपको शोग कर सकें, वो आप यहाँ पर दे सकते हैं merit certificate भी आपको यहाँ option मिलता है तो आप merit certificate भी दे सकते हैं तो आपको यहाँ पर देखें, वो option भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा तो यह options आपके सामने available हैं आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि कौन से documents आपके पास available हैं उसके according ही option को select करें उसके बाद यहाँ पर view detail पर जाएं जैसे मालीज आप भामाशा का याड़ है, डॉमिशल कार्ड आप select करते हैं तो इस पर फ्रेंस आपका देखें जो आपकी certificate है, उस पर name of the resident address आपका होना जरूरी है आप यहाँ पर इसे click करेंगे, view upload पर click करेंगे फाइल को select करेंगे, upload करेंगे इसके बाद यहाँ से declare करेंगे और उसके बाद यहाँ पर next step पर click कर देंगे इसके बाद friends आपको यहाँ पर submit करने के बाद आपके सामने friends यहाँ पर जो action enrollment slip है वो आपके सामने यहाँ पर जारी हो जाएगी जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं जो कि है document update के लिए यहाँ पर फ्रेंज से देखिए कोई भी आपको यहाँ पर payment करने की ज़रत नहीं है जो amount pay होगा वो आपका फ्रेंज से देखिए 0 रुपे रहेगा तो आपको यहाँ पर free of course ही आप इसमें जो है अगर यह verification stage में होगा तो verification stage का आपको यहाँ पर option मिलेगा तो यहाँ पर friends जैसे हमारा यहाँ पर case में हमने पहले ही इसे update कर दिया था document upload कर दिये थे तो यहाँ पर मैंने आपको show किया है जब आपका status complete हो जाएगा तो आपको कुछ इस तरह का यहाँ पर completed का message show करेगा आप चाहे तो यहाँ पर दुबारा से download कर सकते हैं अपनी slip को तो मैंने आपको सारी process यहाँ पर बता दी है कैसे friends आप अपना document upload कर सकते हैं अवाचिन आपको यहाँ पर वाचिन